फॉर्मर इंडियन कोच जॉन राइट जो न्यूजी लेंड के खिलाडी थे हम सब जानते हैं फॉर्मर कैप्टन भी थे जॉन राइट ने एक ट्वीट थी और लिखा कि इस्नी किंग वन निल विन ओवर पाकिस्तान ठीक है आपको तैयार नहीं कर देती भारत के लिए आपको भारत के लिए तैयार नहीं कर देती क्योंकि इंडिया में इंडिया से टेस्क क्रिकेट खेलना एक डिफरेंट बॉल गेम ओल टूगेदर है ना वो सिरी लंका है ना वो पाकिस्तान है होम कंडिशन में इंडिया डेडली होती है मतलब है यह मतलब ह ता तो वह भी यही मिसल ले गए यानि कि यहाँ परिसनल माईल ट्रेंट के लिए नहीं क्रिकेट नहीं खेला जाता यह जीत और हार के लिए फैसले क्रिकेट में टीमों को लड़ाएंगे लेकिन मैज जीतने के बाद आज वो साज़िशी लोग भी सुनने हैं मैज जीतने के बाद रोई चर्मा ने कहा कि मैंने फॉर्मर कैपटन विरात कोली को देख देखकर बहुत कुछ सिखा है कि वो कभी भी मुमेंटम बनाने के चक्कर म मलेबाज आउट हो जाए वो बोलर्स को घुमाता रहता था विकेट की तलाश में रहता था हर वक्त हैस किर्केट में और मैं भी बतौर कप्तान उसी लेगेसी को आगे लेके चला मैं यह नहीं समझ रहाता ना यह सोच रहता कि बॉल तो इस पिन हो रही है यह खुदी आउ शिरीर चलती भी आ रही है सीना बासीना नहीं होता सीना बासीना यह दोनी से विराओड विराड से रोहे थी सीना बासीना चलने वाली चीथे म sencill वासे नहीं तो स्टार्ट चिया है ना उस पर तोड़ा समय है Schluss में यह वो जनाज़ा जिसपर हर कोई भूल चड़ाने के चक् प्रटेजा की बाद चोड़ी अभी वहां राइट आ गए डेमियन मार्टिन है इसके अंदर रोहिस रोहिस सर्मा भाई रोहिस सर्मा ने एक तरीके से जीत की नीव रखे थी जीत की नीव इन दा सैंस कि यार देखो अगर उपर से रंस नहीं आते पहली इनिंग में इंडिया तो वहां पर रोहिस सर्मा ने अपना हिम्मत दिखाया और बेसक से स्लोग खेले लेकिन उन्हों ने ऊस्टेलिया को रुला दिया जो कहते हैं रुला दिया मंदसलेंस की विकेट नहीं दी और वहीं पर नीचे के बल्लेवाज भी रंस स्कोर करेंगे यार रोहिस फिटनेस यसे था वह रंस नहीं कर पा रहा था भाय सबके साथ हो जाता है मैं बहुता हुए हो जाता है सबके साथ फिटनेस लेकिन यार उसको ध्तेव किया और अंगी वरोहिस नहीं उसने यहां पर लेकिन यहां पर इन समय से आभी तो रोहित के पास पूरे तीन मैंचीज तो यार विराट के पास एसी क्लास बंदे कि यहार मारेंगे ही मारेंगे बचके नहीं जाने वालियां से इन चैपल का मैं बताओं वो ये कह रहे हैं कि ये स्मित क्या इस्पिन की इस्पिनर को खेलते पर अंगूट थम का निशान दे रहा है इसको इस्पिनर अच्छा लगा इसके पास कोई आर्ट नहीं था उनको खेलने का नहीं कि उसे इसके ओपर जीता था और वो जस्टिन लेंगर को इसमें एड करते वे कह रहे हैं कि जस्टिन लेंगर जनाब दोजार इकिस में की ट्वेंटी वर्लकर जिताया पिर इंग्लेंड की खिलाफ फोड़ी रोएचिस जिताया और फिर उसके बाद वो सैक कर दे गए निकाल दे गए इनको र क्या नाम है उसको नहीं खिला रहा है जिसको जो कप्तानी करना था विराट की जागा रहाने रहाने सुक्षा को इन के बाद निकल कर आ गया जना कि दीसरे दिन किराया इंडिया को घुड़नौ यह guettin esimerk wild चल रहे हुं तो मैं कि इंडियागहे लिए इनने स्टार्ट वही इनको वह मजा चाखा दिया है जिस्ज्स मजें को पूरी सीरीज में भूते आ रहे हैं अब ऑस्टेलिया के लिए इस यहां से बाहर निकलना बड़ा मुश्किल हो रहा है उसकी बज़ा जिए कि एक तो इंत्याई इंपरिस एक डिफीड है उनके घर वाले कह रहे हैं तो अब तो बाहर हमें तो कहने की धरूरत ही नहीं हम तो बहुत बूर बैटे वह हम कहा है या बहुत बुरा आ रहा है उस्टेलिया अब तो ऑस्टेलिया के अपने घर से आवादे निकल कर आ रही है वो ही आवादी जो एक दिन पहले तक रविंद्रा जेडेजा की उंगली पे लगाने वाले उस भरम को याद कर रही दिए देखो ही क्या कर रहा है बिकार की कॉट्रोवर्सी लेनी कोशिकरी मगर आज की शिकास के बाद क्यूंकि यार वो तो रोई शर्मा नहीं क्या कह दिया यह तो कोई भी यकिन नहीं कर सकता अब एक सेशन में पेल दिया सब्सक्राइब कर गया बिलकुल ही खेती विरान कर दिया उस्टेलिया की इतना बड़ा नाम यारी के उससे वर्टेस शिक का नंबर वन टाइटल भी मतलब नंबर वन रेंकिंग भी ले ली और फिर आउस्टेलिया को मतलब वर्टेस्टेश्ट में टेविल में रहने के लिए अगले तीन मैचिस में यारी के अंदर कुछ न कुछ करके दिखाना पड़ेगा वे कंडिशन में थी के वो वर्ट नंबर वन टीम है अपने टाइटल भी देखा होगा कि इंडिया ने वर्ल्ड किलास टीम को हराया है अपने उन बैक यार्ड में और फाइदा उठा है अपनी कंडिशन का पर ऐसा नहीं अभी ये बात अर्ली हो जाएगी अभी कल वल से श उसमान ख्वाजा को बार करो ठुटे मार किया अप मेरी बात समझें एक आदमी का आपने वावेला मचाया वहां तो इतना नहीं मचा जितना दूसरे मुलकों में मच गया कि हमारे बहुत मचा है पाकिसान में बहुत शोर सा रावत है उसमान ख्वाजा अपे तुमारा पराज़की का इजार इस तरह से किया है कि हमने वर्ल्ड किलास टीम को तीनों डिपार्टमेंट में चित किया और हम बड़ी वैल मैलर्ड और वैल बैलनस टेस्टीम है हमेशा से यह नहीं कि हमने आज कोई अच्छी क्रिकट खेल ली और भार की आप फतुवात देखें दे से हार बरदाश नहीं थी टेस्ट किरिकट में वो पागल कर देते थे आप रियक्शन तो देखें एक नॉर्मल टेस्ट मैच में भी विरात कोली का रियक्शन देखें उसका कोई भी बोलर आउट करें तो एक्वली वो जो है उन बोलर को एप्रिशेट करता था और ऐसा नजर आ रहे थे कप्तानी को लेकर और फिर टीम के अंदर जो प्लेयर्स परफॉर्म कर रहे थे उनके उनको भी वड़ा मुश्किल हो रहा था कि यार किसी फॉर्मेंट में रोहित पर्मनेंट नजर ने आ रहे थे स्वाई टी ट्वेंटी के है मतलब उसमें भी उनको क चिक रहो होता है कुछ ने डिसे रोज रोजीन रहे ही होता है आपको आपकी सर्कृर्थ के अंदर अगर कोma आथमार यह जैए मult needed है कंडा मतलब man करो आप हैं वह डोड़ु है और अगर वह यहां दूनी का नाम यह लएता है तो भी कुश होनी की बात तो यार्स इस Parlament कि यह लोग इंडिया में कभी सर्वाइब नहीं कर पाते क्योंकि इंडिया में आने के बाद यह सोचते हैं कि हम माइंड गेम खेलेंगे और इंडिया पर दबाव डालेंगे कि पिछ कैसी बना दी बोल टेंपरिंग कर दी तुम सबसे बड़े चोर हो उस्टेलिया के जो जड़े जाने बेंगे सालो कुटो तुम्हें गालिया देने की मन कर रहा है यार क्या ही बोलुकि मैं जड़े जाल जो है बोल टैंपरिंग कर रहा है तुम कहां से ऐसे लोग आते है अब और चार जी लोगी ना मुह काला कर ले लेना स्टीवीश मित डेविड बॉरन सालों तुम लोग कुछ भी कर सकते हो यार इतने घटिया लोग तुम तो पाकिस्तान से भी गीरे हुए लोगो मतलब बोल टैंपरिंग कहां से कर दी सालों यहां पर इतना कैमरा लगा पड़ा है तुम बहुत खतम लोग है इनके अंदर भी दिमाग नाम की कोई चीज नहीं है औ और वी तो डबलू टीसी फाइनल में भी वीडेंगा भी डबलू टीसी से पहले भी तीन मैसे रहा ना ओकात दिखाने के लिए भाई तुम्हें कुत्ते की तरह मारेगी इंडिया देखना अभी अभी तो रगड दिया तुमारा मुह जमीन पर ऐसे ना करके रगड दिया है जिन्दगी बार याद रखोंगे बाप को ने ठीक है तो खेर जुड़े रहे क्रिकेट तक पर ऐसी वीडियो के लिए तब तक के लिए धन्यवाज जये